तो स्टुडेंट्स एक बार आपका फिर से बहुत-बहुत सवागत है यूनिक ऑनलाइन गुरू के यूटूब चैनल पर आज हम लोग फिर से वही अपना फिजिक्स का एलिमेंटरी फिजिक्स का जो हम लॉज आफ मोशन पढ़ रहे थे वो चैप्टर हम कॉंटिन्यू करें पूड़ा सहर्व फिर्म आगही चलते हैं आजके 내가 लेंगे जिससे पूरा wrath क्या करना करना है जिससे हमीं कूरा सेलेबस प्रेंगे कॉजिशन क्या होती है किसी ओबजेक्ट से किसी ही इक रिफरेंस से उसकी तिस्टेंस और उसकी डिरेक्सन यह पोजिशन होती है उसके बाद हमने पता displacement क्या होता है एक बोडी जब एक जगा से दूसरे जगा जाती है उसकी position जब change होती है तो उसे displacement बोलते हैं यह displacement हमने पढ़ा था इसकी unit थी meter आपको याद रहा चाहिए kilo और mass की unit क्या थी kilograms और फिर हमने अगर किसी के respect में अगर किसी दूसरे object का जो position है वो change हो रहा है तो वो motion में है और अगर नहीं हो रहा है एक particular time interval में तो वो rest में है तो यह दो terms थे rest और motion के अब जो log का statement है वो हमने पढ़ा था उसका total जो क्रक्ष था वो क्या था वो यही था पूरा conclusion ही था कि अगर एक body rest में है तो rest में रहेगी motion में है तो एक straight line में motion में रहेगी जब तक हम उस पर कोई external force ना लगाए तो यह था हमारा first law उसके बाद में हमने first law से ही एक term निगल के आया था जो फिजिकल प्रापर्टी होती है हर मास की एक substance की हर body की इनर्शिया उसका definition हमारा first law देता है क्या है law of inertia इसलिए जो first law को law of inertia भी बोलते हैं तो first law क्या गहता है कि हर एक property की हर एक object की प्रापर्टी होती है कि वह अपने state में बदलाव को change को oppose करती है अगर आप वह motion में है तो rest में नहीं जाना चाती है rest में है तो motion में नहीं जाना चाती है और इसी property को English में हम inertia बोलते हैं और Hindi में जड़त तो बोलते हैं दूसरा था हमने ही पड़ा था कि inertia जो होती है inertia भी दो टाइप की होती है inertia of rest और inertia of motion मतलब जब रेस्ट से motion में लेकर जाएंगे तो वह oppose करेगा rest का और जब motion से rest मिलाएंगे तब oppose करेगा उसे motion का inertia बोलेंगे तो यह था inertia का हमारा definition उसके बाद एक और टार्म आया था बाद से कंड रा के स्टार्टिं से पहले velocity वेलासिटी क्या है change of position per unit time यहनि एक unit time में एक आंक समय में उसकी जो position एक कितनी change हुई बतलब उसमें कितना displacement हुआ एक unit time में यह velocity फिर acceleration क्या था जैसे velocity थी change of position with respect to time यह एक्से एक्सेलरेशन है change of velocity change in velocity with respect to time यह acceleration था हमारा उसके बाद पर आया था हमारा यह acceleration पर हमें एक छोटा से हमने example किया था कि कैसे acceleration को हम calculate कर सकते हैं जो f equals m e का formula है कैसे आया यह formula एक और term मारे पास आया force का force क्या होता है किसी object के push करना या pull करना या फिर यू भी हम कह सकते हैं थोड़े और अगर हम general definition दे तो यह है कि अगर वो force वो agency है जो किसी object के state में change कर सकती है या उसको deform कर सकती है उसके shape और size को change कर सकती है यह था हमारा force का definition और एक newton की unit एक newton की value क्या थी force की unit Newton एक newton क्या था वो force जो एक kilogram के object पर लगाने पर उसमें एक meter per second square का acceleration produce कर दे यह होता है एक newton acceleration आपको वहाँ से clear है कि acceleration होता क्या है उसके पास second log के हमारी जो definition थी यहनि second log का statement है वो आया था कि अगर किसी एक m mass के object पर f force लगाया जा रहा है f magnitude का force लगाया जा रहा है तो उसमें a magnitude का acceleration हो मतलब उसकी velocity जो होगी वो a acceleration से change होगी और फिर उस जो acceleration हुआ था और जो force लगा था उसमें एक relation आया था बहुत interesting relation था कि वो जो acceleration है वो force के directly proportional है मतलब कि अगर हम force बढ़ाएंगे तो acceleration अपने आप बढ़ता जाएगा जितना जादा force उतना जादा acceleration और उस से फिर एक constant हमने लगाया था constant of proportionality जिसकी value थी m यानि mass of the substance उसका जो body का mass था वही हमारा multiply जम कर देते थे एसे तो हमारा total force की value मिल जाती थी कि कितना forces में लग रहा है और इसी का use करके हम फिर calculate करते थे कि अगर इतना force लग रहा है इतना mass है तो acceleration कितना हो यह हम इसस calculate करते थे उसकी बाद हमा आप अगर किसी को धक्का देंगे तो उधर से भी आपको उतना ही धक्का उतना ही force मिलेगा opposite direction में या आपकी तरफ में magnitude सेम रहेगा मैं जितने force से इसको दबाऊंगा उतना ही force से यह उपर force लगाएगा कि इसको हटाएगा अपनी उपर से उतना ही force magnitude सेम रहेगा यानि equal magnitude यह equal क्या है? equal magnitude है equal क्या है हापे? equal जो है magnitude equal है मतलब कि जो force लग रहा है उदर से, जो action हो रहा है उदर से, उसका magnitude सेम है दोनों का equal magnitude है और opposite क्या है? opposite direction के लिए use हो रहा है जो direction के लिए term use हो रहा है वो है opposite मतलब जो magnitude होगा force का वो equal होगा जितना force इधर से हम लगाएगे उतना force आएगा और जो opposite है किसके लिए use हो रहा है? direction के लिए मतलब अगर यह direction में फूर्थ लगा रहे हैं तो यह direction में उसका reaction आएगा तो यह हुआ action reaction का यह नि न्यूटन का थर्ड law था उसका statement और यह हमें जो second law पे एक example चोटा सा हिक दम से force हमें पता था, mass पता था, हमें acceleration निकालना था, 2 meter per second square का acceleration आया था यह था हमारा, जो day 1 था हमारा, जो laws of motion का, यह final हमारा था, आज हम start करेंगे अपना एक second topic है, जो इसी से related है, इसी के आगे का इसी का extension है, इसी का एक कोई जो कहते हैं कि descendant कह सकते हैं आप, तो वो है कि frame of inertial and non inertial frames, जो आपके syllabus में जो topic है, वो है inertial and non inertial frames, तो अब इसको समझने के लिए, सबसे पहले हमें क्या करना होगा, सबसे पहले, इसको समझने के लिए, हमें सबसे पहले, ये समझना पड़ेगा, कि ये frame क्या होता है पहले, बाई, question तो ये आ गया, कि inertial and non inertial frames, inertial, inertial and non inertial, non inertial, frame, frames, ये थोड़ा बड़े में लिखते हैं, क्योंकि ये सबसे पहला, सबसे ज़्यादा important, ये ही है, जिसको हमें समझना है, कि frame आखिर में क्या होता है, frame क्या चीज़ है, frame, ये क्या होता है, तो frame का मतलब ये होता है, जैसे हमने उसमें example दिया था सबसे पहले में, rest or motion को समझने के लिए, कि एक pole है, example क्या लिए था हमने, कि एक pole है, और ये एक ball है, तो अगर ball की जो position है, वो pole के respect में change हो रही है, जो ball की position है, वो pole के respect में change हो रही है, यह position जो है वो अगर change हो रही है पोल के respect में मतलब या तो distance change हो रही है या उसकी direction या फिर दोनो ऐसा बहुत आज कि जैसे distance जो है वो भी change हो रही है जैसे कि जब एक football player जो होता है वो बॉल को kick करता है तो जो goal post होता है उसके comparison में आप देखिए क्या होता है जो ball है उसकी distance तो change ही हो रही है या तो उसके pass जा रहा होगा या goal post में जा रहा हो दूर जा रहा होगा distance change हो रही है और direction भी change हो रही है ऐसा नहीं कि इस direction है जो प्लेयर होती हो यह होती है कि अलग direction से जाए उसमे goal post पे hit करें अंदर जाके तो position के साथ साथ मनलब position यहाँ पर डेज जो distance है भी बॉल का चेंज हो रहा है, तो यहां पर ऐसी condition है, कि दोनों change हो रही है, ऐसा भी condition होता है, जिसमें केवल distance change हो, जैसे कि, अब यह मगर distance केवल example ने, एक जो car है, वो एक straight line में माले, road पे चल रही है, एकदम सीधे चल रही है, सीधी road है, सीधे पे चल रही है, और road पे आग सामने से ये car जा रही है, यहाँ से एक आ रही है, इस direction में, तो directions के change हो रही है, यह जो rest है, motion है, direction है, यह सब relative terms हैं, समस्या यही पर आती है, कि जब हम इनको केवल, इनको definition समझ लेते हैं, कि यहां rest यह होता है, motion यह होता है, यह नहीं समझ पाते हैं, कि यह एक relative quantity है, मतलब आप rest तभी कह सकते हैं, किसी को कह सकते हैं, यह rest में है यह motion में है, जब आपको एक reference लें, यहां उसके comparison में यह rest में है, जैसे earth और sun का example आया था, कि earth जो है, वो sun के comparison में rest में है, लेकिन अगर वही माउंट आवरेस्ट के comparison में है, यह माउंट आवरेस्ट के comparison में लें, यह माउंट आवरेस्ट को लें हम आवरेस्ट के comparison में, क्या motion में है दूसरे से, नहीं motion में है, क्योंकि earth जहा यहां पर ambiguity आ जाती है, ambiguity मतलब confusion आ जाती है, तो इसी confusion को हटाने के लिए यही use होता है, कि आपको एक reference बताना पड़ेगा, कि आप किस reference से कह रहे हैं, कि यह rest में है या motion में है, तो जब हम reference sun को लेंगे, तो जो mount Everest है, वो motion में रहेगा भाई, क्योंकि अर्थ घूम रही, जब हम reference earth को लेंगे, तो mount Everest नहीं घूम रहा है, mount Everest एकदम rest में है, क्योंकि उसकी जो position है, यानि distance न direction कुछी भी change नहीं हो रही है, earth से, तो यहां पर rest और motion जो है, वो relative terms है, तो उसी comparison में देखा था, कि जो light का, यह traffic light थी, इसके comparison में, जो car की distance है, car की distance तो change हो रही है, car उसकी देर-देर पास आ रही है, लेकिन car की तोड़ी funny सी picture बना देते हैं, car की, लेकिन car की direction है, वो same है, वो constant direction से चल रही है, direction उसकी change नहीं हो रही है, यह example हुआ, ऐसे भी example आपको मिलेंगे, जिसमें distance नहीं change हो रही है, लेकिन direction change हो रही है, जैसे की direction के और change होने का, circular motion का ये पढ़ना है आपको, कि circular motion में एक point हमा लिजिए center है, और यहाँ पे एक circle में एक object घूम रहा है, center है, center से एक fixed distance पे जो circle में घूम रहा है, distance मा लिजिए, मा लिजिए ये है D, और ये center है O, अब इसकी जो distance है, यहाँ यहाँ पे बाल हमा लिजिए, बांदी होई, ये रसी से, जो है पूरी एक रसी है, रसी से है चोटी सी एक धागा है जिससे ball बनी हुई है, अब यह rotate कर रही है, इसी direction में ऐसे चल रही है, अब क्या इसकी distance change होगी over time, हम नचाय करेंगे, कितना भी उसको आप कितनी देर तक करें, उसकी distance change हो रही है center से, नहीं change हो रही है, क क्यों, क्योंकि अभी मालीजी यहाँ पे है, तो यहाँ पे यह ball है, यह ball का center हो गया, और यह center हो गया, यह circle का, अब यहाँ से direction क्या है, यह direction है, अगर हम ऐसे थोड़ा सा समझने, इसको plane में समझें, horizontal plane में है, यह circle पूरा इस तरह से है, और इधर north-south का arrows होती है, वो बना है, तो इधर north हुआ, इधर south, इधर east हुआ, और इधर west, अब इसकी direction ज़रा बताईए, कि यह ball की direction ओ से क्या है, यह center है, उसकी direction ball से क्या है, तो अगर हम इसकी center की direction देखें ball से, तो north-east में जा रही है, यहाँ पे अगर बनाया जाया से, तो देखें यह north है, तो north-east में ball है मतलब यह direction अभी क्या है, अभी north-east है, यह direction, अब यह ball जब circle होके यहाँ पे आ जाएगी, तब ज़रा इसको देखें, जब यहाँ पे पहुंच जाएगी, यह ball, अब इसकी direction क्या है, फिर से यहाँ पे north, south, east, west बनाते हैं, यह north है, अब देखें कौन से direction है, अब तो exact south direction मे अब देखें के इस सेंटर, तो क्या वो distance तो same है, distance तो over time same है, लेकिन direction जो है, वो धीरे धीरे बदल रहा है, तो direction change हो रहा है, मतलब वही बात, position change हो रहा है, क्यों क्योंकि position दोनों combination है, distance का और direction का, तो position यहाँ पे change हो रहा है, मतलब वहाँ पे एक, जो उसकी position उसमें displacement हो रहा है, क्यों, क्योंकि distance नहीं change हो रहा है, लेकिन direction change हो रहा है, तो यहाँ पे, यह example हो गया है, यह समझाने के लिए, कि जो ball है, मतलब एक object है, वो दूसरे object comparison में हो सकता है, उसका distance same हो, लेकिन direction change हो, तो position change करने के, position को थोड़ाँ से clear करते हैं, एक बाद, और इससे भी, circle का हमें अब काम नहीं है, यह हमार direction का, जो example था, हो गया, अब हम यह करते हैं, यह समझते हैं, तो हाँ, यह थोड़ा एक बार clear हो जाए, एक बार जरा लिक लिए जाए इसको, कि जो position है, वो change कि इतना हो सकते हैं, तो ways of changing position, मतलब position, यह important, बहुत important topic है, यहाँ पे अगर आप ध्यान नहीं देंगे, यहाँ पे अगर आप अभी clear नहीं हो जाएगा सारे doubts, तो आगे चलके परिशान करेंगे, इसलिए इनको थोड़ा ज्यादा time होन देंगे, कि यह clearly समझ में आ जाए, कि change of ways of changing position, मतलब किसी object का, किसी एक body का, किसी दूसरी body के comparison में, मतलब एक point यह है, यह point A है, यह point और यह point यहाँ पे है, यह point B है, तो point A का B के comparison में, जो position है, वो कैसे change हो सकती है, क्या-क्या तरीक हैं, जो change हो सकती है, तो यह हम एक बार तो लिख लेते हैं, यह दिखा देते हैं, यह है इन दोनों की बीच की distance D, और B से A का जो direction है वो यह है, तो direction फिलहाल के लिए अगर हम यहाँ पे वो arrow बना लेते हैं, horizontal plane में करके, यह दियार रखेगा, यह vertical plane है, जिसमें हम board को use कर रहे हैं, वो vertical plane है, यह plane, और जो north, south, east, west यह directions होती है, वो इस plane में होती है, यह horizontal plane में, तो अगर हम इसको ऐसे यहाँ पे बना रहे हैं diagram, इसका मतलब क्या है, अगर हम यहाँ पे north, south, east, west लिख रहे हैं, तो इसका यह मतलब है कि हमको यह imagine कर रहे हैं, कि यह ऐसे में हम चल रहे हैं, इस plane में हम देख रहे हैं, इस direction में देख रहे हैं, ना कि इस direction में, तो इस direction में, इस direction क्या होगी, A की, सीधा जो है, east direction होगी, एकदम से east direction होगी, A की, B के comparison में, east direction है यह, यह direction के लिए बनाया है, vector का symbol नहीं है, यह direction का symbol है, फिलाल समझाने के लिए, कि यह direction है, B का जो है, A का जो है, B के respect मे अब ये तो clear हो गया, कि ये direction है, ये points है, अब ये change कैसे हो सकती है, मतलब A का जो position है, ये position B के comparison में change कैसे हो सकती है, तो उसके लिए 3 तरीके है, 3 तरीके कौन से है, सबसे पहला तरीका है, पहला तरीका है change in distance, मतलब जो distance है वो change हो जाए, मतलब जो B जो point है या A जो point है, उसकी जो distance है B से, वो change हो जाए, मतलब ये जो D है, ये ज़्यादा हो जाए ये गम हो जाए, एक यह तरीका है, मतलब कि जो distance है वहां से वो change हो जाए, एक यह तरीका हुआ, दूसरा तरीका क्या हुआ, change in direction, क्योंकि position क्या है, दो चीज़ का combination है, distance और direction, दोनों मिला की position दिखा जाता है, तो second क्या होगा, change in, change अब की किस भी change हो, direction, मतलब जो direction है उसकी reference से, वो change हो जाए, तीसरा तरीका क्या है, change in, अब दोनों में change आतो हो जाए, यह भी तरीका है, अगर distance भी change हो रही है, तो भी वहां पे position उसकी change हो रही है, change in distance, distance and direction as well, मतलब distance तो change हो ही रही है, साथ में direction भी थोड़ी सी change हो रही है, थोड़ी आप बहुत, जितना भी हो, उसको हम position में change कहेंगे, मतलब distance जो है वो भी change हो है, direction चेंज रहा है, और तीनों को example भी हम देख चुके है भी, distance का direction दिया, जो football, जो मतलब इसका था, distance का, जो car चल रही थी, traffic light की comparison में, distance की वोल change हो रही थी, direction का example दिया, जो की circle वाला था, मैं distance नहीं change हो रहा है, लेकिन जो ball है उसकी direction change हो रही है, ये example हो गया direction का, और जो तीसरा है, change in distance and direction as well, distance और direction का ये example कौन सा था, जो football player था, जो football को kick कर रहा था, वहाँ पर distance भी change हो रही थी, goal post की comparison में, जो ball की distance है, वो भी change हो रही थी, और ball की जो direction है, वो भी change हो रही थी, तो position change करने एक तीन तरीके हैं, अब यहीं से जो हम clear होगे, तो यहीं से अब समझ में आ जाएगा, की frame क्या होता है, तो इसको हम एक दूसरे slide पर चलते हैं, अब देखते हैं, frame क्या होता है, frame की actual meaning की frame क क्या है, frame का actual मतलब क्या होता है, जो हम inertial और non inertial frame में पढ़ने वाले हैं, की frame क्या होता है, तो frame क्या होता है, frame हम ऐसे समझते हैं, की अभी हमने pole देखा, ball के comparison के लिए, football player वाला जो था, उसकी example हमने goal post देखा, और जब car वाला था, उसमें traffic light को देखा हमने, circle वाले में center द reference मतलब, यह frame केबल नहीं है, frame यह पूरा होता है, frame, यह पूरा क्या होता है, frame of reference, यह total उसकी जो physics में जो use करते हैं, frame तो ऐसे हम कह देते हैं, की थोड़ा आसान पड़ता है, लेकिन actual इसको जो बोला जाता है, जो actual इसका नाम है, वो है frame of reference, अब reference है इसे थोड़ा आपको clear हो सकता है, reference का मतलब आप किसके comparison में देख रहे हैं, तो frame of reference कुछ complex चीज नहीं, बस वही simple सा, जिसके comparison में हम चेक कर रहे हैं, कि body rest में है या motion में है, वही हमारा frame of reference है, उस particular experiment के लिए है, उस particular example के लिए, जैसे कि उसमें जब हम football का check कर रहे थे, तो football किसके comparison में कर रहे थे, गोल पोस्ट के, तो गोल पोस्ट के comparison में check कर रहे थे, तो वहाँ पे frame of reference क्या था, गोल पोस्ट हमारा था, और वही जब हम check कर रहे थे, गोल पोस्ट के अलावा, traffic light की comparison में, तो comparison किस से कर रहे है, traffic light से, तो उसमे frame of reference क्या हो गया, traffic light, तो ये है, frame of reference मतलब जिसके comparison में हम motion arrest देखते हैं तो इसमें हम इसको अगर example लिखना चाहें मतलब इसकी अगर definition थोड़ी लिखनी चाहें तो यह हो जाएगा the body in respect in relative to which in relative to which in relative to which in relative motion or rest motion या rest हम दोनों देखेंगे motion or rest of another body body is seen या perceived लिख सकते हैं is perceived जादा जो precise term होगा perceived मतलब हम perceived यानि हम कैसे उसको देखते हैं किसके comparison में perception हमा रहा है कि रेस्ट में है motion में है वस object को उस body को करते हैं frame of reference उस particular example के लिए जैसे अब sun और earth वाले में समझ लेते है frame of reference का कि जब sun और earth का है mount Everest अभी छोड़ देते हैं बहुत बड़ा पर जा रहा है तो छोटा चीज होई लेते हैं कि एक train वाला जो स्कूल बस चल रही है अब जब हम frame of reference यानि जो reference जिस object से ले रहे हैं उसको अगर हम road को लें कि road की या road में एक pole लगा है एक pole खड़ा है उसके comparison में उसका frame of reference हम अगर जो pole को बनाए तो जो body यानि जो लड़का है वहाँ पे जो boy है student है वह चल रहा है कि नहीं मतलब मोशन में है कि नहीं तो अगर बस चल लिए तो शोरली जब मस चल रही है तो यह भी motion में है क्यों क्यूंकि जब पोल जो है उसके comparison में इसका position यानि डिस्टेंस एंड डिरेक्शन बोथ है पर चेंज हो रहे हैं तो position उसकी change हो रही है वही अगर हम frame of reference हम bus को ले जब frame of reference पोल को रहा है तो बच्चा चल रहा था अब bus को ले बस की सीड के comparison में यह जो driver आगे है इस सब को में से किसी हो अगर frame हम लेंगे frame of reference अपना अब बताए जो bus की seat है उसके comparison में जो student हो चल रहा है क्यों क्योंकि उसकी जो position है उसकी जो distance है ना direction है कोई भी उस seat के respect में change नहीं हो रहे है तो यह हूए यहां पर frame का चेंज मतलब हम frame पोल को लीते हैं portion में है frame जब bus Aunth को लेते हैं seat को लेते हैं तो rest में है तो यहां पर यह main importance frame of reference का frame of reference के बिनरा आप कह ही नहीं सकते कि यह rest में है या motion में है यह clear हुई बात अब frame of reference clear हो गया अब जो actual topic है उस पर थोड़ा चलते हैं कि inertial versus non inertial frame of reference तो inertial हमने पढ़ लिया है inertial versus non inertial जो हमार आपका topic है वो क्या रहेगा inertial versus non inertial versus non inertial, non inertial. अब inertial versus non inertial frame of reference यहाँ पही frame of reference inclusive, included हुई अब बात किसी कर रहा है inertial non inertial frame of reference की की inertial frame of reference क्या होता है तो inertial frame of reference हम समझते है inertia हमें clear है क्या है inertia वो property है जो बताती है कि वो property है जिसकीवज़ से एक औब्जेट में है तो rest में रहना चाहता है motion में है motion में में रहना चाहता है अह सब्सकर पनी state को change 옆ों करता है इसको oppose करता है कि नहीं पुझे चेंज नहीं होना चाहिए अगर हम एक्स्ट्रा फोर्स लगाएंगे तो भले अब चेंज कर लें अदर्वाइस तो करेगा ही करेगा तो यह हुआ इनर्शिया इनर्शिया का अब इनर्शियल फ्रेम हम इनर्शिया से थोड़ा अगर एकदम इनर्शिया का नहीं लें इसको दोर समझने के लिए अगर आप समझें तो ऐसा फ्रेम जो किसी दूसरे फ्रेम के रेस्पेक्ट में जो एक्सेलरेटेड ना हो मतलब एक फ्रेम अगर किसी फ्रेम के रेस्पेक्ट में अगर उसमें एक्सेलरेशन नहीं हो रहा है नॉन एक्सेलरेटेड है तो उसे बोल पर ए ten गे या उसकी स्पीड हो जाए मतलब अगर तस की में चल रहा था तस किलो मेंटर और 10 खम चलरहा था तो पांच में चलने लगी है पांच ज कल contrast उसकी मी आलड़ फिर दिर गरी मतलब जो रही है और शेती के तो इस थे सिदेगे हो रही है तो चलता आपया दो घर करें horizontal plane में ये north, ये south, ये east, ये west, तो अभी तो east में जा रही थी, ऐसे जब turn हो गई, right में, तो किदर जाएं लगी, south में जाएं लगी, तो speed तो उसकी same है, speed जो है car की वो थोड़ी सी change होई बीच में जब उसको turn लेना होता है, लेकिन वो practical हाँ वहाँ नहीं जाके, यहां प लिकिन डिरेक्शन चेंज हो गया, तो वहाँ पे, उसमें acceleration हुआ, क्यूंकि acceleration क्या है, velocity का change, और velocity क्या है, speed और direction, दोनों का combination है, अगर speed चेंज हो रही या, direction चेंज हो रही हो रही हो तो इसमें acceleration हुआ, तो car वहाँ पे जो रहेगी, जो car को अवर और अगर यहाँ पास उसक जब तक ऊंए लोघो को ताप तक हो रहा है था मिल सब्सक्स करिए लोगतुए अनग जब तख एक क्वाइशन कोई नहीं हो रहा है अगर रोडेशन थे के कल एक हम माउंट अवरेश्ट का फिर से लेता है example, तो माउंट अवरेश्ट का example अगर हम ले, या कोई भी छूटा सा अबजेक्ट जो भी अर्थ पर fix है, एक pole है, एक pole खंबा लगा होता है, और फिक्ष होता है, वो move नहीं करता है, अगर आपको manually उसको move नहीं करें, तो normally वो move नहीं वो अगर हम रिस्ट में रख देंगे अब देखे थोड़ा law of inertia follow होने का मतलब क्या है inertia पता है law of inertia भी पता है कि अगर resist करेगी body अगर उसको state हम change करेंगे अब ये clear हो गया कि inertia ये है देखते है पोल की comparison law of inertia follow होना ना होना कैसे हम decide कर सकते है एक car है जो अब car एक सीधी लाइन में चल रही है car एक या bus शीधी लाइन में चल रही है मतलब उसकी जो direction है वो change नहीं हो रही है फिलाद पोल के comparison में पोल वहाँ पे है traffic जो light traffic light का पोल ही कर सकते हैं पोल वहाँ पे है इस direction में ये है पोल हमारा और यह जो हमारी झो कार ये बस है ये जो कूल बस है हमारी ये हमारी बस है ठीक है है अब यह बस कर में ये बस जो है जो बस है इसका जो हम post Bitcoin अगर हम देखेंगे तो position पेallमे इसके िथेस्ड देखिके जढ़ा yer ba de fixer से यूरी है सिचली तदी पर भी पुच्छ हो रही है तो डिस्ट इसटक्ट जो तब किकि के यहां पर आप बाद भीर चैन्ऽ हो रही है मतलब वेली कि वह सब्सक्राइब पे आधे सबllanाने लुक्तित पीड़े सब्सक्राइब गृतिशन ही Mortal यह रहा। एछ फोल्टि केशन हो रहा है विलासटी क्या है या पॉल्टिके लॉट्ट चेंज också जाएं मतद टैंड़ics वह जाएं या उसकी डारेक्शन चेंग अब जो डिस्टेंज कवर्ड पर यूनित टाइब है यहीं जो इसकी कि यूदिnova रही है यह इस दारकेटेन में जा रही है 20 किलमेटर परार की स्पीड सोटांच यह इस पीड पराबर है 20 km पराइफ member LG स्क्सट्ट में रही है दे इतार मेर्टें मेर आपीobject है यहां color 9 पे चल रही है तो 10 पर दिरेक्षरं क्या है एक पसकिला ह TV तो है Bye Thisysical तो 20 पचीस किलो मेंटर या मेर्ड कुल मानता है इधर से आगल लेकर सब्सक्रिक्शन क्या है ँदर सी rent तो यह नॉर्थ है, यह साउथ, यह वेस्ट, यह एस्ट, अभी पोल की कमपेरिसन है, बस की डिरेक्शन क्या है, वेस्ट डिरेक्शन है, अभी साढ़े दस बजे माने, या दस बज की पंदरा मिंट पंदरा मिंट भी का है, उसके बाद डिरेक्शन क्या है, जब बस यहां प proportion डिर्क्षें में है नहीं जिन हो रही है और शेलरेशन होता क्या है जो ही नहीं रहा है मतलब जो विलासिटी में चेंज चेंज है जो physics में mainly use करते हैं, change को हम delta से दिखाते हैं, अगर होई time interval में कोई change हो रहा है, तो उसको delta से दिखाते हैं, यह delta का symbol है, यह symbol delta का है, तो velocity का symbol तो हमें पता यह भी होता है, तो change in velocity per unit time, यह होता है acceleration, और change in velocity कुछ हो ही नहीं रही है, तो change in velocity 0 है, times आप कुछ भी रख लिए, यह 0 के अलावा, तो time acceleration 0 हो जाएगा, मतलब इसमें acceleration नहीं हो रहा है, तो अब pole के comparison में, फिर से चलते हैं, आप इन नहीं slide पे, अगर जो pole है, उसके comparison में, अब जो bus है, वो कैसा frame है, inertial frame है या non inertial frame है, simple सी बात है, चूंकि acceleration हो ही नहीं रहा है, velocity change ही नहीं हो रही है, acceleration हमने यहा calculate भी कर लिया, mathematically, acceleration यहाँ पे 0 आ रहा है, तो उसमें हम कैसे कह सकते हैं, कि acceleration हो रहा है, acceleration नहीं हो रहा है, मतलब वो एक inertial frame है, मतलब अगर उस bus की comparison में, किसी को हम देखे, law of inertia follow होने का क्या मतलब है, law of inertia follow होने का यह मतलब है, कि अगर वो एक student है, जो bus के अंदर बैठा है, और बस यहाँ पे inertial frame है, अब inertia का law है, मतलब अगर जो student है, वो bus की comparison में, rest में है, तो rest में ही रहेगा, motion में नहीं चला जाएगा, अपने motion में जा सकता है, नहीं जा सकता है, क्यों, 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 bus में बैठा है, और bus एक inertial frame है, क्योंकि accelerate नहीं हो रही है, तो law of inertia यहाँ follow ह होगा, अगर वो rest में है, तो rest में ही रहेगा, अगर कोई चीज मोशन में है, bus में, तो वो चीज मोशन में ही रहेगी, change नहीं होगी, जब तो उस पर कोई external force ना लगा है, तो वहाँ पे law of inertia hold करेगा, that's why the bus is an inertial frame in comparison to the pole, जो pole के comparison में bus जो है, वो एक inertial frame है, अब यह बाकी sequence समझने के लिए बाकी चीज सम रहें दिजिए, जो pole है, अब उसको pole के जगा ज़रा sun को लेके देखिए, जो sun है, उसके comparison में ज़रा देखिए, कि sun के comparison में क्या उसका जो bus है, वो inertial and non inertial है, अब sun कहा है, sun यहाँ पे है, अर्थ कहा है, अर्थ एक छोटी सी, बहुत छोटी स अर्थ जो है, वो अपने एक particular orbit में यहाँ पे कहीं घुम रही है, और इस पे कहीं छोटी सी हमारी bus है, यह हमारी bus है, अर्थ के उपर, अब अर्थ का जो bus है, अब bus का direction sun के comparison में, बड़े example ले रहे कि और रिदम क्लियर हो जाए, यह जो examples हैं, यह जो laws हैं, यह microscopic and macroscopic sub-level पे hold करते हैं, generally, मतलब micro-scopic का है, हम क्या मतलब है, छोटे object, मतलब car है, bus है, cycle है, ball है, इस सब पे hold करते हैं, अर्थ है, sun है, galaxy है, इन सब पे भी hold करते हैं, inertial non-inertative frame जैसे laws, इसके लिए हम sun का bus से comparison करें, मतलब अगर हम देखें, तो एक microscopic हम कह सकते हैं, उसको एक macroscopic से हम compare कर हैं, अगर sun को macroscopic मानने हैं, तो bus को macroscopic मान सकते हैं, scale पे, तो bus हमारे, तो यहाँ पे scale कर रहे हैं, यह समझ में आए, कि यह law, छोटे से बड़े किसी भी object हो, कोई भी body हो, उस पे hold करता है, apply होता है, अब जो sun के comparison में जो bus है, अब क्या वो accelerated है, direct distance तो है, मान लीजे, सेम है, अर्थ है एक circular orbit में, अगर मान लेगी चल रही है, actually में circular orbit में होता, लेकिन overall अगर हम माने कि एक अर्थ जो है, वो एक circular orbit में चल रही है, अब अर्थ जो है, वो तो चल रही है, अर्थ जो है, वो अर्थ के साथ साथ चल रही है, तो अर्थ है, अर्थ पे बस चल रही है, थोड़ी सी मान लीजे, एक किलोमेटर ही जाएगी, तो उसको हम वहाँ पे देखते हैं, अर्थ के साथ में चल रही है, अब sun के comparison में बस जो है, उसका direction चेंज हो रहा है कि नहीं, अर्थ यहाँ पर जैसे पहुंचेगी, बस की direction क्या है, एक accelerated frame है यहाँ पे, बस क्या है, एक accelerated frame है, sun के frame of reference से, सन से अगर कोई देखे गा रहा, कोई sun पे जाए वहाँ से देखे, तो बस में acceleration उसको दिखेगा, क्यों, क्योंकि बस का direction चेंज हो रहा है, और direction चेंज हुआ मतलब velocity चेंज हुई, तो यहाँ पे यह non-inertial frame of reference होगा, क्यों, क्योंकि यहाँ पे अगर law of inertia को हम देखे, अब बस के comparison में acceleration हो रहा है, नहीं हो रहा है, sun के comparison में हो रहा है, बिलकुल हो रहा है, तो अब जो बस हो गई, वो sun के comparison में, एक non-inertial frame हो गईए, तो यह होता है, एक और नोन इनर्शन फ्रेम जिसमें जो फ्रेम दूसरे दो फ्रेम जो एक्सेलारेट्ट नहीं है एक्सेलरेशन जिसमें तो बाते होंगे नॉन इनर्श्यल क्या उता है अब हम चलते हैं दूसरे वाले पर अगर एक फ्रेम है, यह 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 एक फ्रे यह रही हैं उसकी सब्सक्राइए चाहिए सब्सक्राइब मोच और य데ॉस बւशेटि में जिसके जो अंभी बॉस्टी है वह विल्काइम के साथ चन्ज हो उतीर है तो दोब बस है तो यह होगा एक accelerated frame of reference, मतलब इसके comparison में जो बॉल रहेगी, तो बस को हम example लेते हैं, तो यह पोल के comparison में जो बस है, यह एक accelerated frame of reference है, बस जो है accelerated frame of reference है, और वही अगर example, यह same example अगर हम लें एक comparison में, कि अब आता है यह हो गया accelerated का, non accelerated के क्या हो जाएगा, accelerated यहां पर क्यों है, क्योंकि यह pole है, जो pole है सामने traffic जैसा pole नहीं है, बगल में, जो road के बगल में post होते हैं, उसके comparison हैं, तो बस अभी यहां पर है, यह pole है, मान दीजी यहां पर है, दे दे बस होके यहां पर चली ओवराल जो direction हो रहा है, वो change हो रहा है, तो बस जो है, यहां पर एक accelerated frame of reference हो जाएगी, यहां पर pole की comparison में, वो pole यह pole में अंतर है, वो pole हम traffic light वाला pole कर रहे थे, जो सामने है, जिसके bus सीधे जा रही है, यहां पर pole road के बगल में है, जिसको बस ऐसे जाएगी, को उस दिर बार cross करके फिर आगे निकल जाएगी, तो direction उसकी जो होगी, change हो जाएगी, यहां पर, तो यह एक accelerated frame of reference है, uniformly और non uniformly का क्या मतलब, यह भी एक छोड़ा topic है, कि uniform क्या होता है, uniform मतलब something that doesn't change, और uniform acceleration का मतलब क्या होता है, acceleration doesn't change, तो acceleration क्या था, velocity का change, अब acceleration में भी change हो सकता है, मतलब कि अब three seconds में, acceleration क्या है, velocity का change, मतलब जो एक object है, एक ball है, वो three second में, three seconds में, उसमें कितना acceleration हो रहा था, commitment. में वह सपोज हम कहते हैं कि 60 میटर पर सेकंड इसकी इसकी विलासिटी बढ़ जा रहे थी इन सेकंड में विलासिटी प्लस 60 लिए टेट अब इन सेकेंटřेटरशन कर रहा है आभी कुछ दिर बाद तो प्रेस कर रहे है और जाद हम ने उसको accelerate कर दिया अब क्या हो रहा है 3 seconds ले रहा है देकिन velocity कितनी CHANGE हो रहा है तीन second में velocity 120 हो जा रही है 120 change हो जा रही है 120 km पर second U.S. में velocity increase हो जा रही है 3 second में तो अब kम इसमें acceleration कितना होered 120 divided by 3 40 meter per second, सीधा उसका ज़स्ट यहां इसका double है, मतलब इसमें अभी acceleration, 3 second तक acceleration हो रहा था, initially जो था, 3 second तक acceleration हो रहा था, 60 meter, 3 second तक, मतलब 3 second के लिए 60 meter per second, 3 second में बढ़ जा रही थी, अभी तक, यहनी acceleration 20 meter per second square का हो रहा था, 3 second के बाद, फिर अब 3 second में 120 meter per second उसकी velocity बढ़ जा रही है, मतलब एगर 10 बच के 42 minute, 42 second पे अगर हम देखें, 1042 past 42 second पे अगर हम देखें, तो उसकी velocity थी, suppose 100 meter per second, यह कब थी, 1042, 10 past 42, और 42 second पे, यह इसकी velocity थी, 10 meter per second, और जब यह 3 second बढ़ गया, मतलब, यहाँ पे यह हो गया, 45, तो velocity कितनी हो गया, उसकी, 120 तो नुचू जो जाए, क्या कह रहा है, कि यहाँ पे अगर condition देखें, तो 60 meter per second बढ़ रहा है, यहाँ पे उसकी velocity हो जाएगी, 160, और फिर अगले 3 second में, acceleration जो हो रहा है, वो 40 meter per second square के rate से हो रहा है, मतलब कि, अब जो 3 second में acceleration होगा, 120 meter per second का होगा, तो अगले 3 second में, यह 42 से 48 तक का, 48 तक का अगर हम देखते हैं, तो अब इसकी velocity कितनी हो जाएगी, 160 था, 160 था, 120 प्लस कर देते हैं, तो आजाएगा, यहाँ पे आजाएगा, 280, मतलब अभी तो यहाँ पे कितना बढ़ा, 60 का change आया, प्लस 60, यहाँ पे कितना change आया, प्लस 120 का change आया, तो यहाँ पे, प्लस कितना आया change, जो change आया, वो आया, प्लस 120 का, यहाँ जो acceleration हुआ, वो just double हो गया, तो यहाँ पे acceleration भी change हो रहा है, velocity तो change हो रही है, लेकिन जिस rate से velocity change हो रही है, वो rate भी खुद में change हो रहा है, अभी तक 20 meter per second square था, अब 40 meter per second square हो गया है, इसे बोलते हैं, accelerated acceleration, आप बोल सकते हैं, कि मतलब जहाँ पे जो acceleration है, वो change हो रहा है, यहाँ पे acceleration जो है, वो non-uniform है, यहाँ पे acceleration 20 था यहाँ चाले, जो uniform मतलब, something that does not change, non-uniform मतलब, something that is changing, तो non-uniform acceleration का मतलब, acceleration which is changing, इस condition क्या है, acceleration is 20 meter per second square, and after 3 seconds, the acceleration has become 40 meter per second square, acceleration itself is changing, acceleration खुद बदल रहा है, तो यहाँ पे क्या हो गई, uniform acceleration, वो non-uniform acceleration हो गया, मतलब, changing acceleration, और अगर हम यही, अगर जो accelerator हमें प्रेस किया था, वो हमने जितना accelerator प्रेस किया था, जितना accelerate किया था, वो ही उतना रखते, 6 seconds तक, मतलब, 3 seconds जो रखे, उसके बाद फिर अगले 3 seconds तक भी हम accelerator उड़ता नहीं रखते, तो क्या होता हमाँ पे condition, अब फिर उसे उसी में जाते है, 1042 और 42 पे, क्या था, इसकी velocity कितनी थी, 100, 100 meter per second, और 1042 और 45 seconds पे, कितनी हो गई थी, 160 meter per second, प्लस कितना हुआ था, 60, यह 3 seconds में बात है, यह कितनी कि हो है, यह बात यह काम हो, 3 seconds में, और फिर 1042 और 48 पे, मतलब, अगले 3 seconds में, फिर क्या हुआ, velocity फिर से 60 ही प्लस हुई, यानि 220, कितना हुआ, 220 meter per second, यहाँ पे, चेंज कितना आया, यहाँ प्लस 60 ही आया, प्लस 60 क्या, प्लस 60 meter per second, तो यहाँ पे, acceleration जो हुआ, यानि, change in velocity हुई, वो दोनों सेम ही हुई, इसे क्या बोलें के, uniform acceleration, वहाँ पे क्या था, non-uniform acceleration, मतलब, acceleration को, जो magnitude है, वो खुच चेंज हो रहा है, और, uniform acceleration मतलब, acceleration, change नहीं हो रहा है, तो यह हो गया, uniform acceleration, ठीक है, पिछली में कहा था, non-uniform, जिसका example यह था, कि मतलब, 20 से अभी, car cut, पहले प्रेस किया, तो 20 था, उसके बाद, और जब प्रेस किया, तो acceleration हमारा, 40 meter per second, कार का हो गया, और, इस condition में, हमने जो acceleration रखा, वो constant रखा, तो यह वो हो गया, uniform acceleration, यह के example हो गया, uniform acceleration, और, जब car को, अब हम उसी car के respect में, अगर हम किसी object का, किसी आदमी का, हम motion और rest देखते हैं, जो reference है, अब यही car है, इस case में, जो यह वाली car है, इस case में, यह वाली car का हम देख रहा हैं, और यह वाली, जिसमें acceleration हो रहा है, तो car अब इसमें कैसी हो जाएगी, accelerated frame तो है भाई, simple सी बात है, velocity change हो रही है car की, मतलब car को अगर हम frame of reference मानें, तो car एक accelerated frame of reference है, लेकिन कैसा accelerated है, car यहाँ पे एक non-uniformly accelerated frame of reference है, मतलब जो frame of reference है, हमारी car है, उसमें acceleration non-uniform है, acceleration change हो रहा है, और यहाँ पे जब उसी को देखते हैं, कि यहाँ पे भी जो car है, यहाँ पे उसमें पहले 60 हुआ, फिर भी 60 का ही हुआ, change, मतलब acceleration पहले 20 meter per second square था, और यहाँ भी 20 meter per second square ही है, तो car को अगर हम frame of reference मानें, तो वो एक accelerated है, यहाँ पे भी, लेकिन एक uniformly accelerated frame of reference है, तो यही difference होता है, uniformly और non-uniformly accelerated frame of reference में, uniform acceleration में, acceleration same रहता है, आप 3 second, 10 second, 15 second जब भी देखें, और non-uniform में आपका acceleration change होता है, जरूरी नहीं बढ़े ही, यहाँ पे जरूरी नहीं कि बढ़े ही, यहाँ पे 20 meter per second square था, यहाँ 40 हो जाए, जरूरी नहीं है, हो सकता है, 40 के बाद में, अगले 3 second के लिए, यहाँ पे यह 10 meter per second square हो जाए, यह भी हो सकता है, यह भी हो सकता है, तो non-uniform का मतलब change हो रहा है, चाहे बढ़ रहा है या घट रहा है, यहाँ पे uniform है, 60 है, तो 60 है change, मतलब अगर acceleration 20 meter per second square का है, तो 20 meter per second square का ही रहेगा, यह हुआ accelerated और uniformly और non-uniformly accelerated frame of reference का, अब हम देखते हैं इसका थोड़ा यह example, जो की बहुत काम आने वाला है, अब हमने थोड़ा सा उसको बारे में देखा है, अब ही आगे और थोड़ा देखते हैं उसको, कि क्या होता है, एक uniformly accelerated frame of reference का एक example हम लेते हैं, एक circle, जो circular motion होता है, एक circular motion अगर कोई string जो है, एक धागे से एक धागा है, उससे एक ball है या एक object है बंदा हुआ है, और उसको मैं ऐसे rotate कर रहे हैं, ऐसे, वहाँ पे अब हो rotate कर रहा है, इस center की चारोर rotate कर रहा है, इसको center लेकर, वहाँ पे वो जो ball है, जो आपे tide है ball, यह हमारा हो गया center, यह center हमारा हो गया, यह center point हमारा हो गया, और उसके around जो ball है, यह ball जो rotate कर रहे हैं, यह ball है, वो यहाँ पे है, rotate कर रही है, और यहाँ से, एक second, यह center है, यह है, अब थोड़ा और थोड़ा सा clear हो गया, यहाँ पर center है, O, और ball है, वो यहाँ पर कहीं पर है, यहाँ एक string से tied है, धाग्य से बंदी हुई है, एक सर्ग जो radius है यहाँ से, R है, इस circle का radius, अब यहाँ पर सर्ग जो ball है, जब रोटेट कर रही है, इस direction में, ऐसे, तो अब क्या, अब सोचें, ज़रा बताएं कि यह, जो ball है, वो accelerated है, और non-accelerated है, velocity तो है ball में, यह तो कोई भी बता देगा, तुरन आप समझ जाएंगे, velocity है, क्योंकि उसकी एक direction में speed है, speed जो है, वो है, मतलब position जो है, उसकी center के comparison में, जो center O है, इसकी comparison में, उसकी position change हो रही है, मत जब displacement हो रहा है time में, तो displacement पर यह तो velocity होती है, तो velocity तो है उसकी, velocity मान लेजे चलिए V है, ठीक, V velocity है उसकी, अब यह बताएं, acceleration हो रहा है कि नहीं, यह समझने वाला है, हाँ concept है, कि acceleration हो रहा है कि नहीं, मतलब velocity change हो रही है कि नहीं, तो इसको समझने का तरीका है, क्या तरी acceleration समझें पहले हैं, हम सबसे पहले recall करें अपने brain में, कि acceleration क्या होता है, तो तुरंद brain में आयता है, brain क्या बताएगा, भाई acceleration क्या होता है, acceleration वो होता है, जहां पर हमारी velocity change हो, velocity change हो, acceleration मतलब delta V हो, मतलब velocity change हो, per unit time, कुछ time लिया, change in time आया, मतलब यह time interval को show कर रहा है, यह जो change in time हम दे रहे है, change in time का क्या मतलब है, change in time जो है, यहां पर time interval show कर रहा है, यह जो show कर रहा है, यह time का particular interval है, time interval, यह time interval show कर रहा है, और यह क्या show कर रहा है, यह show कर रहा है, change in the velocity, change in velocity, मतलब उसकी जो velocity है, वो change हो रही है, यह हुआ acceleration का definition, यह तो overall हम एक point में, एक एक मतलब एक equation के सम्सिंपल से एक equation के जरी हम बता दिये कि ये होता है acceleration हमारा ये total change in velocity per unit time यानि आपां change in time ये acceleration हुआ, अब acceleration के लिए velocity में या change हो, velocity में change होना दरूरी है, क्योंकि time में change नहीं होगा, यहां पर ध्यान रखिए, time interval change हो सकता है, लेकिन जो per unit time है, acceleration में हम per unit time दे 8 seconds, वो हमार change नहीं हो रहा है, तो अब change किस में आएगा, velocity में ही आएगा, तभी acceleration होगा, और velocity में change आने के क्या तरीका है, velocity में change कब आएगा, velocity क्या है, position में change, change in position is called velocity, और जब position में change हो रहा है, तो इसे लिए एक पो टापिक यहां पे लिखा गया था, कि जो position है, उसको change ह तरीके कितने हैं, मतलब कितने तरीके हैं, जिनसे जो object है, उसका position change हो सकता है, तरीके कितने निगल के आए थे, तीन तरीके, तीन ways थे, जिनसे उस body का, जो position हो change हो सकता है, एक या तो distance में change हो, जो reference है, हमारा जो frame of reference है, उससे इस object का distance या तो change हो, या direction change हो, या फिर दोनों तो अगर पोजीशन चेंज होगी, तो विलासिटी तो होगी, और अगर विलासिटी भी, अब विलासिटी में भी सेम चीज आ गया, अगर विलासिटी है, तो विलासिटी का चेंज का मतलब क्या हुआ, विलासिटी क्या है, विलासिटी क्या है, विलासिटी क्या है, स्पीड पिर उसकी direction change हो, अब velocity यहां का speed है, मतलब जो magnitude है, वो तो यहां पर हम देख रहे हैं, कि magnitude तो भाई constant है, velocity का magnitude है, यह तो constant है, हम पहले ही बता दिए, V से चल रहा है, V velocity से, मतलब velocity का magnitude same है, direction क्या same है, direction देखें जारा same है, direction अभी देखें, velocity जो है, उसकी direction यह अलग color से लिखत velocity का direction जो है, वो change हो रहा है कि नहीं, अभी velocity का direction क्या है, इधर है, इस direction में, और यह कौन सा direction है, अगर इसको horizontal plane में रखें है, simply ऐसे रहते हैं, तो अभी इसका direction क्या है, downward direction है, अभी velocity क्या है, horizontal plane क्योंकि यह ball जो rotate होगी, यह ऐसे rotate होगी, इस direction में, ऐसे, तो यह जो ऐसे बन यह जो है वह यहां से हटके यहां आ गई जब बॉल यहां पहुंच गई क्यों रूटाय वह सेर्डला में यहां पहिंडल रहा रहा है जबason सेपने संद्रेंद कBooks क्यों पर निया सब्सक्याट एक जबशन सब्सक्राइब लोस्ट्राइब अल्सक्राइर बांजन भी ऌनारथ बहुत मीच और वह अब है West same यहां पे बियगर देखेंगे तो वेलांसी के डिरेख्षम हो जाएगी यानिकि नॉर्थ अब आसरी के मैगनीट्ड सेम है星 तो सामने सामने साथ सामने क्लियर ली दिख रहे दिरेकश्चिया कि डिरेख्षम हो रहा है दिएक के देरेक्षिन यहां से यहां से यहां यहां चेंज हो रहा है मतलब वेलासिटी चेंज हो रही है स्टाECT क्या था magnitude of direction combination था speed of direction का speed तो चेंज नहीं हो रही है मतलब विलास्टी चेंज हो रहा है और जैसे ही velocity change हुई तो ऐसे यहां पर यह value है यह non-zero हो गई मतलब कि यह value की value होगी velocity change हो रही है velocity का direction change हो रहा है मतलब यहां पर acceleration हो रहा है और जो velocity का direction है वो uniformly change हो रहा है ऐसा नहीं कि यहां पर कुछ velocity है कुछ acceleration हो रहा है यहां पर जादा acceleration हो गया यहा पर खंक हो गया इसा नहीं है जो acceleration है वह continuously same है मतलब excel फोना acceleration हार जगानल भूच्छन कि पर यह रहा है तो यहां पर acceleration तो है ही साथ ही साथ में Uniformave acceleration that's why circular motion is called uniformly accelerated motion circular motion जो होता है किसी भी object का इसी वज़े से हम इसको और क्या कहते है circular motion को क्या कहते है uniformly accelerated motion circular motion जो होता है circular motion को हम क्या कहते है यह हमारा हुआ circular motion circular motion इसका एक और नाम दिया गया है मतलब और नाम नहीं ये एक टाइप का क्या है circular motion क्या है ये एक टाइप का uniformly accelerated motion है क्यूं uniformly accelerated motion और यह अगर कोई पूछे आगर कोई एक्जाम में है कि क्यों है युनिफॉर्मिल एक्सलेरेटेड मोशन, सर्कुलर मोशन, क्यों वहाँ पे विलासिटी वह तो भाई सेमी है, अतलब कि स्पीड जो है वो सेमी है, अगर यहाँ पे 10 मीटर पर सेकंड है, यहाँ पे 10 मीटर प लेकिन जो direction है वो continuously change हो रही है, that's why it is an accelerated motion and moreover it is a uniformly accelerated motion, क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो acceleration है, वो uniform है, वो same है, that is not changing, तो यह हो गया, एक uniformly accelerated motion, clear है topics? तो अब थोड़ा से revision करते हैं कि आज हमने क्या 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 कप किया, आज हमने पूरा क्या क्या starting है, क्या क्या पढ़ा, तो सबसे पहले हम इन और inertial or non inertial frames की बारे में पढ़ना था, जिसके लिए हमें सबसे पहले अपना clear किया, कि frame क्या होता है, frame क्या चीज है, frame वो है, जो हम reference लेते हैं किसी object के motion या rest को जानने के लिए, उसे frame बोलते हैं, यह हमारा frame था, frame का, अब frame का एक साथ में को देखा थी, position कैसे कैसे change होती है, तीन तरीके थे, distance या तो change या direction change हो जाए, या फिर दोनों ही change हो जाए, यह होता है, यह क्या तरीके है, उसकी, जो position है, वो change होने okay, अगे क्या था, कि जो frame of reference हो क्या है, frame of reference वही अभी बताया, जिसके respect में हम motion को देख रहे है, motion को हम perceive कर रहे है, वही हमारा frame of reference, और inertial और non inertial क्या हुआ, inertial frame of reference वहा जिसमें law of inertia hold कर रहा है, मतलब कि law of inertia क्या है, कि एगर west में rax में रहेगी, motion में móशन में रहेगी, जब ت उस पे external कोई force नहीं लगाएंगे, ये प्रेजित किस में करती है, accelerated, जो non accelerated frame of reference होते हैं, उनमें ये hold करती है, तो non accelerated वाले को हम बोलते हैं, inertial frame of reference, और जो accelerated होते हैं, उनको हम बोलते हैं, non inertial frame of reference, और उसी पे फिर हम ने examples से समझा, की accelerated और non accelerated, तो हमारा clear हुआ कि uniformly और non uniformly का मतलब क्या हुआ मतलब यहां पर acceleration का जो value है acceleration खुद में change हो रहा है और इस condition में जो क्या है acceleration की जो value है वो खुद में change नहीं हो रही है एक में 20 था, 40 हो गया, एक में 20 था, 20 ही रह गया और इसी basis पे फिर हमारा आया uniform circular motion क्यों, velocity change हो रही है या direction की velocity की change हो रही है तो यह है हमारा uniform circular motion और इसी uniform circular motion को हम और क्या कहते हैं uniformly accelerated motion मतलब यह uniformly accelerated motion का example है circular motion, uniformly accelerated motion का एक बहुत perfect example है तो यह थी आज की class, यह थे हमारे topics जो आपने आज discuss कि यह पुराने topics जो हमारे inertia थे उससे थोड़ा सा related concept था, क्योंकि उस ही उनी points को हमने यहां पे आगे आके law of inertia को यहां पे apply करके समझा और यहां पे हमारा last topic आज की था, कि uniformly accelerated motion क्या होता है तो आज की class यहीं खतम होती है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसे like कीजिए आपने friends को साथ में share कीजिए जो physics पढ़ना चाते हैं, जानना चाते हैं, basics क्लियर करना चाते हैं अपने physics की और यहीं पे हमारा आज की class end होती है Thank you क्या हुआ हुआ है